छात्रों के लिए किए गए वैज्ञानिक नवाचारों, विचारों और परियोजनाओं को प्रस्तुत कर प्रदर्शनियों का आयोजन किया जाता है। ये विज्ञान प्रदर्शनी गढ़ी ठाकुरदास रोड रोहता स्थित होराइजन स्कूल में लगाई गई।
रविवार को गढ़ी ठाकुरदास रोहता रोड होराइजन कंपटीशन स्कूल में वार्षिक विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन हुआ। इस विज्ञान प्रदर्शनी में स्कूल के छात्र छात्राओं ने विभिन्न विषयों पर अपना मॉडल बनाकर उसे प्रदर्शनी में प्रदर्शित किया। इस वार्षिक आयोजन में स्कूल के सौ से अधिक विद्यार्थियों ने अपने मॉडल प्रदर्शित किए। इसमें सड़क सुरक्षा, सौर मंडल, पर्यावरण सुरक्षा, स्मार्ट सिटी व सौर ऊर्जा सहित अलग अलग विषयों को प्रदर्शित किया गया। इस वार्षिक आयोजन में स्कूल प्रबंधन ने विद्यार्थियों के अभिभावकों को भी आमंत्रित किया था।
मेरा इस Science Exhibition के आज हमारे विद्यालय के प्रांगण में Science Exhibition हो रही है। Science Exhibition का जो मेन उद्देश्य होता है कि बच्चों को ये सिखाना कि कैसे एक टीम के साथ काम करना चाहिए, कैसे एक project को शुरू करें और कैसे उस project को ख़त्म करें और और उस project को कैसे एक्सप्लेन करें। हमारा जीवन भी एक Science project की तरह है। हम हर जगह हर पल हम अपने जीवन में छोटे छोटे project करते हैं जिनको हमें शुरू भी करना होता है, प्लान भी करना होता है, ख़त्म भी करना होता है। तो Science Exhibition बच्चों को बहुत कुछ लर्निंग देती है, टीम वर्क देती है, अपने अपने अंदर का डर निकालने का मौका देती है, अपने को क्रिएटिव बनाने का मौका देती है।
प्रदर्शनी का अवलोकन करते हुए स्कूल के प्रधानाचार्य ने विद्यार्थियों के बनाए मॉडल और उसकी प्रतिभा की सराहना की। विद्यार्थियों से हमेशा रचनात्मक सोच रखने की सलाह दी। कहा कि विद्यार्थी हमेशा कुछ नया करने की सोचें और इसमें अपनी ऊर्जा को लगाएं। बच्चों को प्रेरित करते हुए प्रधानाचार्य ने कहा कि आज इनोवेशन का जमाना है, नवाचार को हर क्षेत्र में बढ़ावा मिल रहा है और इससे अच्छे परिणाम भी सामने आ रहे हैं।
एंड हमने ये project बनाया है सुरक्षित अंतरिक्ष यात्रा। हमारे project में ये एक स्पेस स्टेशन है और एक ये रडार है। जो स्पेस स्टेशन है वो स्पेस में प्लेस्ड है और ये जो रडार है ये अर्थ पर प्लेस्ड है। तो स्पेस स्टेशन में जैसे ही कोई भी मूवमेंट होगा या कोई भी ऑब्स्टेकल इसके आसपास आएगा, ये रडार उसे सेंस कर लेगा और वहाँ पे एस्ट्रोनॉट्स को इन्फॉर्म करेगा कि कोई खतरा है, कोई ऑब्स्टेकल आ रहा है या कोई अनयूजुअल मूवमेंट है, तो मैं अपने सिक्योरिटी इक्विपमेंट सब यूज़ करने हैं और उसे प्रोटेक्ट करना है अपने स्पेस स्टेशन को और ख़ुद को भी, क्योंकि वो वहाँ पर डिकेट्स तक रहते हैं।
होराइजन कंपटीशन स्कूल की भव्य विज्ञान प्रदर्शनी का उद्घाटन मुख्य अतिथि लेफ्टिनेंट कर्नल सुनील पवार ने किया। प्रदर्शनी की सराहना करते हुए डॉक्टर अरुण प्रताप सिकरवार और प्रिंसिपल गायत्री वासवानी ने कहा कि प्रदर्शनी में मस्तिष्क और हृदय कैसे काम करता है और रोड पर दुर्घटनाओं से कैसे बचा जाए, बच्चों ने ऐसे मॉडल तैयार किए हैं।
जो ये हमारा project है वो आजकल के सिचुएशन को देखते हुए बनाया गया है। जैसे आप जानते हैं कि हर दिन कोई ना कोई जंग ऐलान हो ही जाती है, जैसे यूक्रेन वॉर हो गया, आपका इसराइल वॉर हो गया, हमास का वॉर हो गया, फ़लस्तीन वॉर हो गया। इन सब में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है जान की, क्योंकि पैसा और गोलियां या हथियार वगैरह सब बनाए जा सकते हैं पर जान कभी लाई नहीं जा सकती। और एज अ इंडियन हम सबको ये पता है कि अगर किसी व्यक्ति की जान जाती है किसी जंग में तो हम उसे शहीद की कैटेगरी देते हैं, मतलब वो हमारे लिए बहुत अनमोल था।
कर्नल पवार ने बच्चों से प्रभावित होकर संस्था को भविष्य साइंटिस्ट बनने में योगदान देने के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं दी। Bureau report, Sea News, Agra.